हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रियंका वर्मा, पब्लिशर Spardha Prakashan, आज के रिवीजन विद Spardha के सीरीज़ में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। जैसा कि आप सबको पता है, JSSC-CGL के एग्ज़ाम्स के डेट डिक्लेयर हो चुके हैं, जो कि 28 जनवरी और 4 फरवरी है। और मुझे पूरा यकीन है कि आपकी जो तैयारी है वो पूरी हो चुकी होगी और अब आप नेक्स्ट स्टेज में होंगे, जो कि है रिवीजन का स्टेज होता है। हर बार की तरह Spardha Prakashan आपके लिए रिवीजन विद Spardha की सीरीज़ लेके आया है। और इस सीरीज़ में जैसे JSSC-CGL जो एग्ज़ाम्स है उसमें 50 क्वेश्चंस पूछे जाने हर सेक्शन से। हमारे हर रोज़ की सीरीज़ में अराउंड 40 क्वेश्चंस होंगे जो कि हर सेक्शन से होंगे। झारखंड का इतिहास, झारखंड का भूगोल, यहाँ की झारखंड का राज्य व्यवस्था, झारखंड की जनजातियाँ, समसामयिक, हर सेक्शन से हम आपसे हर रोज़ 40 क्वेश्चंस के लगभग क्वेश्चंस पूछेंगे और आप उस सीरीज़ में ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिए। आप देखिए आप कितने हद तक आप सारे क्वेश्चंस का जवाब दे पाते हैं, और जो कि आपके रिवीजन में काफ़ी मददगार साबित होगा। और मुझे यकीन है कि मुझे यकीन है अगर आप 15 मिनट्स रोज़ रिवीजन में Spardha के साथ देंगे तो आपकी रिवीजन बहुत अच्छी तरह से पूरी हो जाएगी। और उस रिवीजन के क्रम में अगर आपको लगता है कि आपकी तैयारी में कहीं कोई कमी है तो यू स्टिल हैव टाइम, आप अपने तैयारी को और अच्छी तरह से ब्रशअप कर सकते हैं। So let's start revision with Spardha and wish you all the best for your exams.
Jharkhand का सबसे लोकप्रिय सुषिर वाद्य कौन है? ए मांदर, बी सानाई, सी केंद्री, डी बांसुरी। सही जवाब है डी बांसुरी। टुसु पर्व किस दिन मनाया जाता है? ए माघ पूर्णिमा, बी बुद्ध पूर्णिमा, सी दशहरा, डी मकर संक्रांति। सही जवाब है डी मकर संक्रांति। निम्न में से कौन सा पर्व होली का झारखंडी रूप है? ए चंडी पर्व, बी सोहराय, सी माघे पर्व, डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है डी इनमें से कोई नहीं। सावित्री पूर्ति किस खेल से जुड़ी हुई है? A hockey, B cricket, C तीरंदाजी, डी फुटबॉल। सही जवाब है ए हॉकी। सरहुल पर्व किस माह में मनाया जाता है? ए श्रावण, बी आषाढ़, सी माघ, डी चैत्र।
सही जवाब है डी चैत्र। निम्न में से किससे झारखंडी वायलिन के नाम से जाना जाता है? ए केंद्री, बी भुआंग, सी एक तारा, डी शहनाई। सही जवाब है ए केंद्री। छू नृत्य का प्रदर्शन सर्वप्रथम विदेश में कब हुआ था? ए 1928, बी 1922, सी अठारह सौ बानवे, डी उन्नीस सौ अड़तीस। सही जवाब है डी 1938। तिलका मांझी का वास्तविक नाम था A Jatra Bhagat, B Jatra Pandey, C Jabra Pahadiya, D Bhagat Oraon. सही जवाब है सी जबरा पहाड़िया। गिरिडीह जिले के किस स्थल पर श्वेतांबरी जैन का तीर्थ स्थल है? A Madhuban, B Mirzaganj, C Rajdhanwar, D इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ए मधुबन। आदिवासी भाषा में हुल शब्द का अर्थ क्या है? ए युद्ध, बी खूनी, सी खूंट, डी क्रांतिकारी। सही जवाब है डी क्रांतिकारी। मरांग गोमके के नाम से किसे जाना जाता है? A Shibu Soren, B Birsa Munda, C Jatra Oraon, D Jaipal Singh. सही जवाब है डी जयपाल सिंह। किस वर्ष झारखंड में जमींदारी पुलिस की शुरुआत हुई थी? ए 1805, बी 1806, सी 1807, डी 1809। सही जवाब है डी 1809। शेख भिखारी को फांसी कब दी गई थी? ए 8 फरवरी अठारह सौ अट्ठावन, बी 8 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन, सी 10 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन, डी 8 जनवरी अठारह सौ उनसठ। सही जवाब है बी 8 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन। प्रथम पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत सन 1951 में स्थापित भारत का उर्वरक कारखाना कहाँ अवस्थित है? A Sindri, B Ranchi, C Japla, D Barauni.
सही जवाब है ए सिंदरी। कार्ल मार्क्स ने अपनी पुस्तक the notes of Indian history में किस विद्रोह को प्रथम जनक्रांति की संज्ञा दी है? ए भूमिज विद्रोह, बी कोल विद्रोह, सी संथाल विद्रोह, डी मुंडा विद्रोह। सही जवाब है सी संथाल विद्रोह। रांची में संपन्न चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल का शुभंकर क्या था? ए स्टंपी, बी छुआ, सी शेरा, डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है बी छुआ। टिस्को का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? A Tata company, B Tata steel, C Tata Motors, D Tata industries. सही जवाब है बी टाटा स्टील। झारखंड का सबसे बड़ा ताप विद्युत संयंत्र कौन सा है? A Tenughat, B Patratu, C Bokaro, D Chandrapura. सही जवाब है बी पतरातू। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 निरंजन हांसदा को उनकी पुस्तक माने रेना अरहंगा कविता संग्रह के लिए दिया गया। वे किस भाषा से संबंधित है? A Kurukh, B Santhali, C Odia, D Mundari. सही जवाब है बी संथाली। बोकारो इस्पात कारखाना में उत्पादन कब से प्रारंभ हुआ? ए 1960, बी 1970, सी 1972, डी 1975। सही जवाब है सी 1972। निम्न में से कौन झारखंड का प्राचीनतम वाद्य यंत्र है? ए मांदर, बी धमसा, सी ढोल, डी बांसुरी। सही जवाब है ए मांदर। झारखंड में मुख्यमंत्री दाल भात योजना, गुरुजी किचन योजना किस वर्ष शुरू की गई? ए 2009, बी 2011, सी 2010, डी 2012।
सही जवाब है बी 2011। जमशेदपुर इस्पात कारखाना में उत्पादन कब शुरू हुआ? ए 1911, बी 1916, सी 1918, डी 1907। सही जवाब है ए 1911। झारखंड के प्रथम दूरदर्शन केंद्र की रांची में स्थापना कब हुई? ए उन्नीस सौ चौरासी, बी उन्नीस सौ अट्ठासी, सी उन्नीस सौ निन्यानबे, डी दो हजार। सही जवाब है ए उन्नीस सौ चौरासी। टाटा आयरन एंड कंपनी की स्थापना कब हुई थी? ए 1907, बी 1908, सी 1911, डी 1906। सही जवाब है ए 1907। झारखंड राज्य का पहला विद्युत संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया? A Tilaiya, B Maithon, C Barakar, D Dhanbad. सही जवाब है ए तिलैया। बोकारो लौह इस्पात उद्योग की स्थापना किस वर्ष की गई? ए उन्नीस सौ अट्ठावन, बी उन्नीस सौ साठ, सी उन्नीस सौ चौंसठ, डी उन्नीस सौ चौहत्तर। सही जवाब है सी उन्नीस सौ चौंसठ। एशिया का प्रथम मीथेन गैस कुआं पर्वतपुर झारखंड के किस जिले में अवस्थित है? A Hazaribagh, B Koderma, C Ranchi, D Bokaro. सही जवाब है डी बोकारो। रांची में स्थापित फाउंड्री फोर्ज संयंत्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई है? ए रूस, B Germany, C Czechoslovakia, D Japan. सही जवाब है सी चेकोस्लोवाकिया। झारखंड के किस जिले में सर्वाधिक संख्या में बाल श्रमिक कार्यरत हैं? A Giridih, B Palamu, C Ranchi, D Dhanbad.
सही जवाब है सी रांची। झारखंड की औद्योगिक राजधानी किस शहर को कहा जाता है? A Dhanbad, B Jamshedpur, C Ranchi, D Koderma. सही जवाब है सी रांची। झारखंड के किस जिले में बाजरा का सर्वाधिक उत्पादन होता है? A Hazaribagh, B Latehar, C Dumka, D Dhanbad. सही जवाब है ए हजारीबाग। बोकारो इस्पात कारखाने की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई थी? ए सोवियत संघ, B Britain, C Japan, D उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही जवाब है ए सोवियत संघ। मुरी में एल्यूमिनियम कारखाना की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ए 1938, बी उन्नीस सौ चौवन, सी उन्नीस सौ अट्ठावन, डी उन्नीस सौ बासठ। सही जवाब है ए 1938। बोकारो लौह इस्पात कारखाने को लौह अयस्क की आपूर्ति किस स्थान से होती है? A Keonjhar, B Bailadila, C Bangru पहाड़, डी बाबा बुदान पहाड़। सही जवाब है ए क्योंझर। झारखंड की हाइडल पावर प्रोजेक्ट किस स्थान पर है? A Tilaiya, B Tenughat, C Chandrapura, D Maithon. सही जवाब है ए तिलैया। एनएच एक सौ झारखंड राज्य में कितने किलोमीटर की दूरी तय करती है? ए 100 किलोमीटर, बी 107 किलोमीटर, सी एक सौ उनतीस किलोमीटर, डी एक सौ तैंतीस किलोमीटर। सही जवाब है डी एक सौ तैंतीस किलोमीटर। एनएच तैंतीस सड़क की झारखंड राज्य में कुल लंबाई कितनी है? A 300 kilometre, B 333 kilometre, C 315 kilometre, D 400 kilometre. सही जवाब है बी 333 किलोमीटर। राजमहल ट्रैप का सृजन कब हुआ? ए जुरैसिक काल में, बी प्लायोसीन युग में, सी मध्यजीव युग में, डी योसीन युग में।
सही जवाब है ए जुरासिक काल में। झारखंड में कितने आकाशवाणी केंद्र हैं? ए आठ, बी दस, सी छह, डी पाँच। सही जवाब है सी छह। झारखंड राज्य में प्रथम सीमेंट उद्योग की स्थापना सन 1921 में कहाँ हुई थी? A Banjari, B Khalari, C Japla, D Jhinkpani. सही जवाब है सी जपला। स्वामी विवेकानंद निःशक्त स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना के तहत निःशक्तों को मिलने वाली राशि 200 रुपए को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? ए तीन सौ रुपए, बी चार सौ रुपए, सी पाँच सौ रुपए, डी छह सौ रुपए। सही जवाब है बी चार सौ रुपए। 1928 ईस्वी में एम्स्टर्डम ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाली हॉकी टीम की कप्तानी की थी। A Sunil Kujur, B Dayamani Soy, C Helen Soy, D Jaipal Singh. सही जवाब है डी जयपाल सिंह। झारखंड में स्थापित प्रथम आधुनिक उद्योग कौन सा था? ए तांबा, बी रसायन, सी उर्वरक, डी लौह एवं इस्पात। सही जवाब है डी लौह एवं इस्पात। झारखंड राज्य में निजी क्षेत्र का लौह इस्पात कारखाना कहाँ स्थित है? A Jamshedpur, B Bokaro, C Dhanbad, D इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ए जमशेदपुर। झारखंड राज्य में सार्वजनिक क्षेत्र का लौह इस्पात कारखाना कहाँ स्थित है? A Jamshedpur, B Bokaro, C Ranchi, D Dumka. सही जवाब है बी बोकारो। भारत में सर्वप्रथम लौह इस्पात कारखाना कहाँ स्थापित हुआ था? ए जमशेदपुर, बी बोकारो में, सी धनबाद में, डी रांची में। सही जवाब है ए जमशेदपुर। रांची में दूरदर्शन केंद्र किस पंचवर्षीय योजना में स्थापित किया गया? ए पांचवीं, बी छठवीं, सी सातवीं, डी आठवीं।
सही जवाब है बी छठी। झारखंड राज्य में गर्म जलकुंडों का जल त्वचा रोगियों के लिए लाभप्रद है क्योंकि ए यह स्वच्छ होता है, बी यह गर्म होता है, सी इसमें खनिज लवण व गंधक मिली होती है, डी उपरोक्त सभी। सही जवाब है सी इसमें खनिज लवण व गंधक मिली होती है। झारखंड में राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई है ए तीन हजार तीन सौ सड़सठ किलोमीटर, बी दो हजार सात सौ ग्यारह किलोमीटर, सी एक हजार नौ सौ सत्तासी किलोमीटर, डी दो हजार अट्ठानबे किलोमीटर। सही जवाब है ए तीन हजार तीन सौ सड़सठ किलोमीटर। पारसनाथ पहाड़ी किस धर्म के अनुयायियों का तीर्थ स्थल है? ए जैन धर्म, बी हिंदू धर्म, सी ईसाई धर्म, डी इस्लाम धर्म। सही जवाब है ए जैन धर्म। केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? A Kanke, B Jalgoda, C Dhanbad, D Namkum. सही जवाब है बी जलगोड़ा। केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? A Kanke, B Ranchi, C Dhanbad, D Gomia. सही जवाब है सी धनबाद। रांची विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई थी? ए 1960 ईस्वी, बी उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी, सी उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी, डी उन्नीस सौ अठारह ईस्वी। सही जवाब है ए 1960 ईस्वी। झारखंड राज्य में सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ साइकिएट्री कहाँ स्थित है? A Bokaro, B Ranchi, C Jamshedpur, D Dhanbad. सही जवाब है बी रांची। झारखंड में गुरुकुल महाविद्यालय कहाँ स्थित है? ए धनबाद में, बी देवघर में, सी बोकारो में, डी रांची में। सही जवाब है बी देवघर में। झारखंड में मिट्टी अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? A Hazaribagh, B Ranchi, C Chatra, D Jamshedpur.
सही जवाब है ए हजारीबाग। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय रांची की स्थापना कब की गई थी? ए 1960, बी 1966, सी 1981, डी 1991। सही जवाब है सी 1981। नीलांबर पीतांबर विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? A Sahibganj, B Dumka, C Jamshedpur, D Medininagar. सही जवाब है डी मेदिनीनगर। सिदो कान्हू विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? A Godda, B Pakur, C Dumka, D Sahibganj. सही जवाब है सी दुमका। झारखंड में चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? A Dumka, B Hazaribagh, C Ranchi, D Chatra. सही जवाब है बी हजारीबाग। सिदो कान्हू विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई थी? ए 1990, बी उन्नीस सौ बानवे, सी उन्नीस सौ तिरानवे, डी उन्नीस सौ चौरानवे। सही जवाब है बी उन्नीस सौ बानवे। झारखंड के एकमात्र खनन उच्च शिक्षा केंद्र इंडियन स्कूल ऑफ माइंस की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ए 1926, बी 1935, सी उन्नीस सौ उनतालीस, डी उन्नीस सौ छप्पन। सही जवाब है ए 1926। रांची में स्थित राजेंद्र आयुर्विज्ञान संस्थान की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ए 1948, बी 1950, सी 1960, डी 1982। सही जवाब है सी 1960। भारतीय लाह अनुसंधान संस्थान किस स्थान पर स्थित है? A Giridih, B Ranchi, Namkum, C Gumla, D Jamshedpur. सही जवाब है बी रांची, नामकुम। झारखंड का पहला डिग्री कॉलेज कौन था? A Ranchi college Ranchi, B Sant Columba college Hazaribagh, C Karim city college Jamshedpur, D इनमें से कोई नहीं।
सही जवाब है B Sant Columba college Hazaribagh. MGM medical college Jamshedpur की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ए 1960, बी उन्नीस सौ बासठ, सी उन्नीस सौ चौंसठ, डी उन्नीस सौ अस्सी। सही जवाब है सी उन्नीस सौ चौंसठ। छोटा नागपुर विधि कॉलेज की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ए उन्नीस सौ पचपन, बी उन्नीस सौ चौवन, सी उन्नीस सौ तिरपन, डी उन्नीस सौ छप्पन। सही जवाब है बी उन्नीस सौ चौवन। सिंदरी स्थित बिहार इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी का नया नाम क्या है? A Birsa institute of technology, B Birla institute of technology, C Sidho Kanhu institute of technology, D Jaipal Singh institute of technology. सही जवाब है A Birsa institute of technology. Ranchi स्थित राजेंद्र मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल का नया नाम क्या है? ए बिरसा मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल, B doctor Jaipal Singh medical college, C Birsa Ayurvigyan Sansthan, D Ranchi Ayurvigyan Sansthan. सही जवाब है डी रांची आयुर्विज्ञान संस्थान।